मामा भांजे की जालसाज जोडी का शिकार सिर्फ बैंक नहीं बना बलकि वो लोग भी बन गए जो उनकी कमपनियों से जुड़े हुए थे अपने करमशारियों के नाम पर कमपनी बना कर मामा भांजे ने खुद मोटा पैसा कमाया लेकिन जब मामले का खुलासा हुआ तो वो लोग भी कानूनी शिकंजे में जिनके नाम पर फर्जी कमपनिया बनाई गई थी ABP News की टीम ऐसी ही एक कमपनी के डारेक्टर के ठिकाने तक पहुँची और जिस हाल में वो डारेक्टर रह रहा है देखकर हैरान थी जुग्गी में रहते हैं करोपती डारेक्टर मामा भांजे के धन्दे के मोहरों से मिली मुंबई की गलियों में ABP News की टीम नीरब मोदी और मेहुल चौकसी की कमपनियों के डारेक्टर की तलाश में निकली तो हैरान करने वाले खुला से हुए ऐसे ही एक डारेक्टर का पता CBI की दूसरी FIR से हमें मिला नाम मिहर भासकर जोशी पता हाउस नमबर टू मनु प्रसाद जॉल दहिसर मुंबई डारेक्टर गिल इंडिया लिमिटर मामा भाजे की कमपनी के इस डारेक्टर की प्रोफाइल तो आपने जान ले अब आएए आपको मुंबई के स्तंग गली की कहानी बताते ABP News संबादाता वरुन जब मिहर जोशी का पता लगाते हुए उनके पते पर पहुँचे तो नजारा हैरान करने वाला था इतनी बई कमपनी के डारेक्टर का ठेकाना ये छोटी सी चौल यकीन नहीं हुआ तो हमने आसपास के लोगों से पूछना शुरू की कई लोगों से बात करने के बाद हमें ये बुज़र्ग महला मिली जो बात करने को तयार हुआ महला के मुताबिक महर जोशी यहीं रहता था मगर कुछ वक्त से किराय पर कहीं और रहने लगा था ये जो महर जोशी थे आप इनको जानते हैं? हाँ जानते हैं भाई ये कितने सालों से हाप रह रह रहे थे? इस तंग गली में हमें महर जोशी तो नहीं मिला मगर उसका नया पता जरूर मिल गया सो हमारी टीम यहीं पास कही आशिवाज बिल्टिंग पहुंचे जहां उसके रहने की तस्दीक तो हुई लेकिन महर जोशी फिर नहीं मिला अच्छा आप उनके फादर है? मैं उसके इंदर हूँ नहीं तो बाइस है अच्छा उनके ममी पापा? तो महर कहां काम करते हैं? यानि मामा भाणजे की कमपनियों का एक और डारेक्टर उसी हालत में मिला जैसा की दिनेश भाटिया और धनेश सेट नाम के डारेक्टर्स का हाल था साफ है कि निरव मोदी और मेहुल चौकसी ने अपने फर्जी वाड़े को अंजाम देने के लिए न केबल कमपनियों का जखीरा तयार किया बलके उनके फर्जी नाम पते पर फर्जी तरीके से डारेक्टर भी बना रखे थी जिनके नाम सीबी आई की पहरिस्त में तर्ज हो चुपीगी ये है एबीबी नियूज आपको रखे आगे